दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने चैनल real quick analysis पर। चलिए अब जल्दी से चर्चा करते हैं हम अपने आज के टॉपिक की।
जैसा कि शायद आपको याद हो, इस साल अप्रैल महीने में मोदी सरकार ने मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ावा देने के लिए प्रोडक्शन लिंक्ड स्कीम की घोषणा की थी, जिसके तहत कुछ देशी और कुछ विदेशी कंपनियों को सिलेक्ट किया जाना था, ताकि अगले पाँच सालों में जैसे जैसे उनकी मेड इन इंडिया मोबाइल की बिक्री बढ़े, भारत सरकार की तरफ से उन्हें बढ़ी हुई कुल बिक्री का चार से छः प्रतिशत इंसेंटिव दिया जाएगा। एकदम सरल शब्दों में इसका मतलब होता है कि इस स्कीम के तहत सिलेक्टेड किसी कंपनी की सेल अगले साल यदि सौ रुपये बढ़ती है तो भारत सरकार उसे चार से छः रुपये सब्सिडी के रूप में देगी। यह स्कीम सिर्फ इसलिए लाई गई थी ताकि भारत में मोबाइल फ़ोन का उत्पादन इन कंपनियों के लिए शुरुआत में लाभकारी हो सके और पाँच सालों में इस सरकारी मदद के दम पर यह कंपनी अपने पांव पर खड़ी हो सके। दूसरे शब्दों में हम सभी टैक्स पेयर्स के पैसे का इस्तेमाल इस प्रकार किया जा रहा है ताकि भारत न केवल अपने लिए बल्कि पूरी दुनिया के लिए मोबाइल फैक्ट्री बन सके। कहने की जरूरत नहीं है, इस स्कीम का एकमात्र निशाना चीन है। जब यह स्कीम अनाउंस हुई थी तब इसके ऊपर कई सवालिया निशान भी लगाए गए थे, लेकिन फिर बाद में कई कंपनियों ने इस स्कीम में भाग लेने के लिए अप्लाई भी किया और कल आधिकारिक रूप से घोषणा भी हो गई कि ताइवान की तीन, फॉक्सकॉन, पेगाट्रॉन और वेस्ट्रॉन, सिंगापुर की एक राइजिंग स्टार और साउथ कोरिया की एक सैमसंग का सिलेक्शन किया गया है। हम टैक्स पेयर्स का पैसा यदि भारत और ताइवान की दोस्ती को मजबूत करने में काम आता है तो यह हमारे लिए एक स्वागत योग्य कदम होना चाहिए। अब यह विदेशी कंपनियां पंद्रह हजार से अधिक कीमत के फोन की बिक्री पर भारत सरकार से सब्सिडी मिलने की अपेक्षा कर सकती हैं। अच्छी बात यह है कि लावा, माइक्रोमैक्स, डिक्सन टेक्नोलॉजी, यूटीएल और ऑप्टिमस इलेक्ट्रॉनिक्स जैसी जिन देसी पांच कंपनियों का सिलेक्शन किया गया है उन्हें हर तरह के मोबाइल पर सब्सिडी मिल सकती है, लेकिन पंद्रह हजार से कम कीमत का मार्केट उनके लिए अब पूरी तरह से खुला मैदान है, क्योंकि विदेशी कंपनियां सब्सिडी के लालच को ध्यान में रखते हुए पंद्रह हजार से कम कीमत के मोबाइल का प्रोडक्शन अब नहीं बढ़ाएंगी। इसे कहते हैं smart policy. Mobile phone manufacturing करने वाली ये तो हो गई पांच देशी और पांच विदेशी कंपनियां। इसी तरह छह ऐसी कंपनियों का चुनाव हुआ है जो विशेष प्रकार के इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट का उत्पादन करेंगी। और शायद आपने नोटिस किया हो कि इन सोलह कंपनियों में चीन का नामो निशान तक नहीं है। अब सवाल उठता है कि अगले पांच सालों में टैक्स पेयर्स का चालीस हजार करोड़ रुपए सब्सिडी में बांटा जाएगा तो इससे रोजगार कितने पैदा होंगे? तो इसका जवाब है कि इन कंपनियों के द्वारा दाखिल किए गए एस्टिमेट के अनुसार दो लाख डायरेक्ट और छह लाख इनडायरेक्ट जॉब्स क्रिएट होंगे।
अच्छी बात यह है कि यह सब्सिडी शुरुआत में बांटी नहीं जा रही है। यदि मोबाइल प्रोडक्शन नहीं बढ़ा और रोजगार के अवसर पैदा नहीं हुए तो हम सभी का पैसा भ्रष्टाचार की भेंट नहीं चढ़ेगा। अब आपको समझ आ चुका होगा कुछ विशेष लोगों को मोदी साहेब फूटी आंख क्यों नहीं सुहाते हैं। जबकि इस स्कीम से हमारी घरेलू जरूरतें तो बढ़ेंगी ही, साथ ही साथ चूंकि एप्पल और सैमसंग दुनिया भर में साठ फीसदी मोबाइल बेचते हैं, इसलिए जब भारत में उनके फ़ोन बड़े पैमाने पर बनेंगे तो वह मेड इन इंडिया मोबाइल का एक्सपोर्ट भी करेंगे। वैसे भी इन कंपनियों के तो दोनों हाथों में लड्डू है, एक तीर से दो निशाने लग रहे हैं। चीन से इन्हें फैक्ट्री वैसे भी उखाड़नी ही थी, लेकिन अब इन्हें इंडिया में प्लांट लगाने के लिए टैक्स पेयर्स के पैसे से सब्सिडी भी मिल रही है। जैसा कि अभी तक यह स्कीम ठीक रास्ते पर चल रही है, लेकिन हमें शेख चिल्ली के हसीन सपने देखने में कोई रुचि नहीं है, इसलिए हम सभी गौर से इस स्कीम के इम्प्लीमेंटेशन पर नज़र बनाए रखेंगे।
तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। आई होप आपको हमारा आज का टॉपिक पसंद आया हो। यदि आपको ये वीडियो पसंद है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करके शेयर ज़रूर कीजिए। साथ ही हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। अब आप हमारे इस चैनल की मेंबरशिप भी ले सकते हैं। Thank you for watching this video friends.